वहीं Bhopal से बड़ी खबर, जहां पुलिसकर्मियों की बड़ी लापरवाही सामने आई है। परिजनों को बिना सूचने सूचना दिए लाश को दफना दिया गया। परिजनों ने थाने में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई है। कोलार थाने को पूरी जानकारी यहां पर दी गई है। जानकारी होने के बाद पुलिस ने कोई संपर्क नहीं किया। कोलार थाना क्षेत्र में शख्स की एक्सीडेंट से मौत हुई थी। अस्पताल से सीधे शख्स को दफना दिया गया। परिजनों के थाने में पूछताछ के बाद कब्र खोदी गई। पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों के सामने कब्र खोदी गई। परिजनों ने लापरवाह पुलिस कर्मियों पर कार्रवाई की मांग की है। तो ये बड़ा मामला सामने आया है, जहां अस्पताल से सीधे एक शख्स के शव को दफना दिया जाता है। और ये देखिए तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से कब्र खोद कर शव को बाहर निकाला गया है। परिजनों ने थाने में गुमशुदगी की रिपोर्ट भी दर्ज कराई। फोटो के साथ कोलार थाने को शख्स की पूरी डिटेल परिवार वालों ने दी। जानकारी होने के बाद भी पुलिस ने कोई संपर्क करने की कोशिश नहीं की। कोलार थाना क्षेत्र में शख्स की एक्सीडेंट से मौत हुई थी। अस्पताल उसे ले जाया जाता है और अस्पताल प्रशासन की ओर से सीधे उसे दफना दिया जाता है। परिजनों ने अब थाने में पूछताछ के बाद कब्र को खोदा और पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों के सामने कब्र खोली गई। परिजनों ने लापरवाह पुलिसकर्मियों पर अब कार्रवाई की मांग की है। तो अब देखना ही होगा इस पूरे मामले में क्या कार्रवाई होती है। बड़ी लापरवाही अस्पताल प्रशासन की भी है, वहीं दूसरी तरफ लापरवाही पुलिस प्रशासन की भी सामने आ रही है। परिवार वालों की ओर से कई तरीके के आरोप लगाए जा रहे हैं। पुलिसकर्मियों ने जो लापरवाही दिखाई है उसके खिलाफ परिवार वाले आक्रोशित हैं और कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। एक्सीडेंट में शख्स की जान चली जाती है, अस्पताल उसको ले जाया जाता है जहां उसे मृत घोषित कर दिया जाता है और दफना भी दिया जाता है। परिवार वाले जब गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराते हैं तो पुलिस प्रशासन उसे गंभीरता से नहीं लेता। जब बाद में पूरे मामले का खुलासा होता है तो कब्र से शव को बाहर निकाला जाता है। बहरहाल अब परिवार के अंदर गुस्सा है, परिवार वालों में गुस्सा है और कार्रवाई की मांग पुलिसकर्मियों के ऊपर कर रहे हैं। बड़ी लापरवाही पुलिसकर्मियों की यहां पर उजागर हुई है। परिजनों को बिना सूचना दिए ही लाश को दफन कर दिया जाता है। बड़ी बात यह है कि परिवार वाले जब गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखवाने के लिए थाने पहुंचते हैं तो उसे भी गंभीरता से भी नहीं लिया जाता। जितेंद्र हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। जितेंद्र, बड़ी लापरवाही यहां पर सामने आई है, एक तो पुलिस कर्मियों की ओर से, दूसरी तरफ अस्पताल प्रशासन ने भी कोई जानकारी लेने की कोशिश नहीं की, सीधे शव को दफना दिया।
आ, बिल्कुल देखिए, जाहिर सी बात है काफ़ी ज़्यादा गंभीर ये लापरवाही इस समय सामने निकल कर आई है कोलार थाना क्षेत्र के। देखिए पीछे आप अगर मेरे देखेंगे तो आपको जो डेड बॉडी है, जो अंतिम संस्कार है वो होता हुआ नजर आएगा। लेकिन ये जो अंतिम संस्कार किया जा रहा है ये तब किया जा रहा है जब बॉडी को जो कब्र थी उससे निकाला गया और कब्र से निकालने के बाद परिजनों को ये बॉडी दिखाई गई, उसके बाद अब जो अंतिम संस्कार है वो किया जा रहा है। देखिए मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले कोलार थाना क्षेत्र का ये मामला था। कोलार कोलार थाना क्षेत्र में एक बुजुर्ग थे, पचास से पचपन साल जिनकी उम्र बताई जा रही थी, वो शनिवार के दिन गायब हुए थे। उसके बाद परिजनों ने सोमवार के दिन जाकर एफ I R दर्ज कराई थी और एफ I R दर्ज कराने के बाद ये पता लगाने का प्रयास किया था कि आखिर वो है कहाँ, लेकिन पुलिसकर्मियों ने उल्टा उनसे ये कह दिया कि आप को आप ढूंढने जाइए, अगर आपको मिल जाए तो आप बता देना हमें।
हम्म
लेकिन उसके बाद से अभी तक जो जो कार्रवाई थी वो नहीं की गई। जिसके बाद परिजन आज सुबह जब कोलार थाने ये पता करने के लिए पूछे पहुंचे थे कि हमने जो आपको फोटो दिए थे, हमने जो आपको डिटेल्स दी थी कि हमारा कोई परिजन है वो गुमशुदा है, जो लापता हो चुका है, उसके बारे में कहीं पर आपको सुराग लगा क्या, तब जाके पुलिसकर्मियों ने उनसे कहा कि आप उनका नाम बताइए, आप उनका एक बार फिर से फोटो दिखाइए, उनकी डिटेल्स दिखाइए।
हम्म
और जैसे ही डिटेल्स डिटेल्स देखी गई, फोटो देखा गया तो पुलिसकर्मी बौखला गए और उसके बाद तुरंत परिजनों को लेकर भदभदा विश्राम घाट पहुंचे और भदभदा विश्राम घाट पहुंचने के बाद एक कब्र को खुदवाया गया।
हम्म
बाकायदा प्रशासनिक अधिकारियों की टीम यहाँ पर मौजूद थी, पुलिसकर्मी यहाँ पर मौजूद थे और जब खुदाई कराई गई और जब बॉडी बाहर निकल कर आई तो परिजन भी ताज्जुब थे कि ये तो उन्हीं के परिवार के व्यक्ति का शव है, जिसको लेकर उन्होंने पुलिस को एफ I R दर्ज कराई थी।
हम्म
जबकि नियम ये कहता है कि अगर कोई गुमशुदगी दर्ज है तो सबसे पहले आपको पता करना चाहिए तमाम थाना क्षेत्रों में कि कोई इस प्रकार का व्यक्ति जिसको अगर आप लापरवाह ला, ला, लावारिस लाश समझ कर दफना रहे हैं तो क्या इस तरह का कोई व्यक्ति है, है क्या नहीं है।
हम्म
देखिए उनके परिजन में जो उनके बेटे हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। आ, क्या नाम लिखते हैं बबलू, बताएं आपके पिताजी थे, क्या हुआ था बबलू, पूरा ही बताएं।
बबलू कटारे। जी हमारे पिताजी हैं। जी हो गया शनिवार से सुबह छः बजे से निकले थे घर पे काम करने के लिए। तो हमने शनिवार इतवार दो दिन तो हमने कहा शाम तक के आ जाएंगे। फिर सोमवार के दिन हमने कंप्लेंट करी छः तारीख को। कंप्लेंट करने के बाद में हमने हमने बोला था कि बोले
ऐसा जी
बोले आप अगर मिल जाए तो बोले आप हमें बस सूचना कर देना।
हम्म
हमने कहा ठीक है। तो हम इधर उधर अंदर गांव खेड़े में सिटी में ढूंढने लग गए। उसके बाद हम नहीं आए। फिर आज और निकले, हमने कहा आज और सिटी में देख लेते हैं एक बार ढूंढ के और थाने में पता कर लेते हैं।
हम्म
उनने बुलाया तो नहीं था, लेकिन हमारी मर्ज़ी से हम थाने में गए।
हम्म
हमने कहा साहब कुछ पता लगा होगा आपको, कुछ गए होंगे आप ढूंढने। तो उनने बताया ये कब की बात है, कैसे क्या है, क्या है चेहरा, सब कुछ बताया, फ़ोटो दिखाई उनने।
हम्म
तो उसमें हमने पहचाना कि बोले ये तो एक्सीडेंट हो गया था, तो हमीदिया में उसको भर्ती थे, परसों के दिन डेथ हो तो हो गई इनकी, कल मिट्टी दे दी बोले उसको।
हम्म हम्म अंकल इधर आइए। ऐसा लगता नहीं है कि ये लापरवाही है, काफी बड़ी लापरवाही है?
ये तो काफ़ी बड़ी लापरवाही है, हद से ज़्यादा है,
आप लोगों ने फोटो भी दिया था सोमवार को जाकर,
फोटो भी दी थी हमने, नंबर भी दिया था, हाथ में पहचान है, नाम लिखा है हुआ है, सब कुछ दिया था हमने।
सब कुछ दिया था।
जी हाँ।
तो किसी पुलिसकर्मी का फोन आया आपके पास कि कोई व्यक्ति हमको मिला है कल जिसको हम दफनाए?
जी नहीं, किसी का फ़ोन नहीं आया, हमारी मर्जी से हम लोग गए थे आज थाने।
फिर उसके बाद आपको यहाँ लेकर आए, यहाँ खुदाई हुई।
यहाँ आए, लेके आए, खुदाई हुई यहाँ पे, उसके बाद निकाला है हमने।
अंकल आ गया ये, ठीक है। अंकल, आप लोगों के जब सामने यहाँ खुदाई चल रही थी तो कौन कौन यहाँ पर मौजूद था?
यहाँ पुलिस वाले भी थे और एक कोई ऑफिसर अधिकारी आया हुआ था, तो उन्होंने खुद स्वयं आगे रह के बॉडी को निकलवाया और निकलवाने के बाद में फिर बोलने लगे कि आप अपने वहीं पे ले जाइए जहाँ रहते हैं, वहीं पे इनका दाह संस्कार करना।
तो आपने बोला नहीं कि आपने हमको एक बार संपर्क नहीं किया, बता तो देते कि कोई व्यक्ति मिला है, कोई लावारिस लाश मिली है, जबकि आप पूरी डिटेल्स दे चुके थे।
नहीं, ऐसा कुछ उन्होंने नहीं बताया ना सूचना दी हमको। वो तो अचानक आज हम गए नहीं, और अगर दो चार दिन और बीत जाते तो उनका पता ही नहीं चलता।
बिल्कुल, तो देख सकते हैं गुंजन, ये कितनी बड़ी लापरवाही यहाँ पर सामने निकल कर आई है कि अगर परिजन ही यहाँ नहीं पहुँचते, परिजन ही अगर यहाँ पर नहीं जाते और परिजन ही ये पता नहीं करते कि हमने जिस व्यक्ति के बारे में आपको डिटेल्स दी थी जो हमारे परिवार का सदस्य गुमशुदा है।
हम्म हाँ बिल्कुल जितेंद्र, बड़ी लापरवाही है। परिवार वाले क्या आप कार्रवाई की मांग कर रहे हैं?
बिल्कुल, हमारी परिजनों से बात भी हुई थी तो इस साफ तौर पर इनका ये कहना है कि ऐसे पुलिसकर्मियों के खिलाफ और ऐसे जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई भी होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ लगातार जो लापरवाही है वो देखने को मिली है।
हम्म
ये नियम होता है कि अगर कोई लावारिस लाश आपके पास आपको मिली है तो आपको उस लावारिस लाश के बारे में पूरी जो डिटेल्स है, क्योंकि देखिए हर एक थाने में गुमशुदगी दर्ज होती है और ऐसे में अगर आपको कोई लावारिस लाश मिली है तो उसकी जानकारी आपको दूसरे दूसरे थाने में देनी पड़ेगी, तो हर एक थाने से पूछना पड़ेगी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अगर आपको इस तरह की घटनाएं सामने निकल कर आ रही है और बिना आप जानकारी के, बिना तमाम चीज़ों के, जबकि पुलिस कर्मियों के पास थाना कोलार के पास,
जितेंद्र, जिस तरीके से परिवार वाले बता रहे थे कि शनिवार से जो इनके परिवार का सदस्य है वो गायब था और उसके बाद गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई, इस तरीके से पूरा एक हफ्ता बीत जाता है। पूरे हफ्ते में ना तो पुलिस उस शख्स को ढूंढ पाती है और ना ही कोई फॉलोअप लिया जाता है। और दूसरी तरफ क्या परिवार वाले इस दौरान पुलिस थाने गए या फिर जानने की कोशिश की कि कुछ जानकारी अभी लगी है या नहीं?
बिल्कुल देखिए जो परिजन है इनका साफ तौर पे कहना है कि ये स्वयं गए थे, ये आज खुद यहाँ पर गए थे अस्पताल और माफ़ कीजिएगा पुलिस पुलिस स्टेशन पहुँचे थे, कोलार थाना पहुँचे थे ये लोग, और इन्होंने वहाँ पर जाकर आज पूछताछ की थी कि जिस व्यक्ति के बारे में हमने आपको गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी, क्या उसके बारे में आपने किसी प्रकार का कुछ पता लगाया है? तो पुलिसकर्मियों की शायद तब जाके ऐसा लगता है कि उनको उनकी नींद खुली होगी और उन्होंने इस पूरे मामले को संज्ञान में लिया और आकर इन लोगों से फिर से पूछताछ की।
ठीक है,
पुराने जो फोटोज थे जो कि ऑलरेडी ये थाने में दे चुके थे वो फोटो निकाले गए। फोटो निकालने के बाद तमाम चीज़ें की गई, तब जाके पता चला कि जिस व्यक्ति को लेकर।
बिल्कुल जितेंद्र, बड़ी लापरवाही है ये। अब देखना ये होगा इस लापरवाही के बाद क्या कोई कार्रवाई होती है या नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया जितेंद्र आपका जानकारी के लिए।